टीकमगार जिला अस्पताल में कुछ दिनों से आई फ्लू यानी आंख की बीमारी के मरीजदेग देखे जा रहे है जब हमने नेत्र विभाग के डॉक्टर से बात की तो उन्होंने जानकारी डेटे हुए बताया कि तापमान बदलने के कारण वेक्टिरिया फेलते हैं जिनके इन्फेक्शन की वज़े से ये आई फ्लू नामक बीमारी फेल रही है डॉक्टर उमेश कुमार जैन ने बताया हमको आखे बार बार धोना चाहिए और जो चिकिस्क द्वारा दी जाती है वे दवाईया अवश्यक हाए उनका सेवन जरूर करें चुकि मोसम जब भी बदलता है तो ताफमान में परिवलतन के कारण दिवहन प्रकार के वाईरस बैक्टिरिया उत्पन होने लगते हैं जिनके इन्फेक्शन की वज़े से ये आई फ्लू या कई तरह की बीमारियां फैलती है और इन बीमारियों के बचाओ के लिए अवस्यक है कि हम अपने पास साफ सफाई बना के रखें विसेस कर तोर से अपनी सालिलिक स्वच्छता का विसेस भ्यान रखें आख के पास यदि कोई आख में इन्फेक्शन होता है तो आख के पास खान, कपड़ा, कोई वस्कूना लगाएं यदि लग गया तो उसको अलग रखें हमने यदि हाथ लगा तो उसको अच्छे से साबुन पानी से साफ करें और चिकिस सक्वारा जो भी दवाई बताई जाती है उस दवाई को निमेज़ में सब्री अपका है